Well hello and welcome to Life in Layers. आज मैं आप लोगों को बताऊंगा Premiere Pro में एक चीज़ sub-clips बहुत यूज़फुल होता है। आ, आप लोगों ने अगर मेरा प्लेलिस्ट देखा है प्रीमियर को तो मैंने एक वीडियो बनाया था कलेक्ट फाइल्स के ऊपर, और कलेक्ट फाइल्स अगर आपको पता है तो आपको समझ में आ जाएगा कि सब क्लिप का यूसेज क्या है। और सब क्लिप एक्चुअली बहुत बेनिफिशियल होती है। आ, ये होता क्या है बेसिकली, आप किसी बड़ी ड्यूरेशन की कोई मान लो वीडियो आपने शूट किया है, कोई बहुत बड़ा मतलब एक घंटे का है, डेढ़ घंटे का, कई बार होता है ना कि आप रिकॉर्ड बटन तो एक बार दबा देते हो, फिर आपके रीटेक होते हैं, बहुत चीज़ें होती है, डायलॉग आप फंबल कर देते हो तो वो चीज़ आप फिर दोबारा बोलते हो ब्रेक लेके, तो रिकॉर्ड सारा हो जाता है, सारा रिकॉर्ड होता है। फिर आप क्या करते हो, उस पूरी बड़ी बड़ी जो बड़ी क्लिप है उसको आप टाइमलाइन के ऊपर लेकर आते हो, फिर आप कट्स लगा के जो भी कचरा है वो सब निकालते हो और जो भी वांटेड, जो भी यूजफुल कंटेंट है उसको आप रखते हो, बाकी सब निकाल देते हो, पर वो आप टाइमलाइन पे करते हो। sub-clips एक ऐसा प्रोसेस है जिस, जिसको आप यूज़ करके टाइमलाइन पे जाने से पहले ही आपकी जो बड़ी क्लिप है उसके आप छोटे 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 सेगमेंट्स को आप अलग से करके रख लेते हो। जो भी कंटेंट, जो भी कंटेंट आपके यूजफुल है उसको आप अलग करके रखते हो और टाइमलाइन के ऊपर सिर्फ उसको लेकर जाते हो। और अगर आप फाइल कलेक्ट करते हो तो आपका क्या हुआ, टाइमलाइन के ऊपर बड़ी ड्यूरेशन वाली जो वीडियो थी वो यूज़ नहीं होती है, उस वीडियो की जो सब क्लिप है सिर्फ वही यूज़ होती हैं सारी, बहुत सारी होंगी ऑब्वियसली। और जब आप फाइल्स को कलेक्ट करोगे तब आपकी जो बड़ी ड्यूरेशन वाली फाइल है वो एक्चुअली एक आपके सीक्वेंस में यूज़ नहीं हुई है, तो वो फाइल्स में कलेक्ट नहीं होती है। जो भी यूज़फुल कंटेंट है सिर्फ वही आपका उसमें यूज़ होता है। और बहुत दिनों बाद वीडियो बना रहा हूँ, पता नहीं कितने टेक ले चुका हूँ इससे पहले और <laughs> आदत चली गई है। बहुत तबीयत ख़राब थी, घर में बहुत प्रॉब्लम्स थे, यहाँ से फिज़िकली और फाइनेंशियली बहुत परेशान रहा लास्ट थ्री मंथ्स, पर अभी धीरे धीरे उठ रहा हूँ और आपको भी उठा रहा हूँ प्रीमियर में। चलिए तो स्टार्ट करते हैं प्रीमियर में कैसे sub-clips को यूज़ करते हैं, कैसे बनाते हैं, उसका यूसेज क्या है। चलिए तो देखिए, मैंने एक प्रोजेक्ट ओपन किया हुआ है जिसमें मैंने सिर्फ दो क्लिप लिए हैं, और एक, एक डांसिंग मैन करके है और एक डांसिंग वुमन करके है, ठीक है। वुमन, ठीक है, अभी हम लोग देखते हैं कि हम लोग sub-clips बनाते कैसे हैं। मान लीजिए मेरी ये क्लिप है जिसका ड्यूरेशन बहुत बड़ा है, मैं इसको ऐसे व्यू में ले लेता हूँ थोड़ा सा बड़ा करके, ठीक है। ये डांसिंग वुमन और ये डांसिंग मैन, ठीक है। तो मैंने कहा था आपसे कि आप क्लिप को ऐसे ले जाकर टाइमलाइन के ऊपर लेकर आते हो, फिर आपका जो भी वांटेड चीज़ें होती है उसमें आप कट लगाते हो, फिर ये निकाल दिया, फिर आगे गए यहाँ कट लगाया। तो आपने किया क्या एक्चुअली, आपने किया क्या, आपने पूरी की पूरी वीडियो, क्योंकि ये वीडियो तो यहाँ पर इस एग्जाम्पल में तो छोटी है, पर आपको पता होगा कभी-कभी शूट करते वक्त बहुत सी अनवांटेड चीज़ें शूट होती हैं और वीडियो की जो एक्चुअल लेंथ दस मिनट होनी चाहिए वो आपकी पचास मिनट, साठ मिनट, दो घंटे तक भी खिंच जाती है। तो आपको पूरा का पूरा वीडियो टाइमलाइन पे लाने की ज़रूरत नहीं होती है। फिर आप टाइमलाइन पे लेकर आओगे, फिर उनको कट करोगे, तो कुछ भी हो आपका वो पाँच छः जी बी की फाइल तो इम्पोर्ट हुई ना, पर मेरे को उसका यूसेज तो नहीं था। तो हम लोग क्या करते हैं, आ, हम लोग क्या काफ़ी लोग करते हैं इस चीज़ को। मैं कंट्रोल जेड कर रहा हूँ और आ, इसमें आप चीज़ नोटिस कीजिए, मैं सीक्वेंस कहाँ है, यही है ना, हाँ मैं सीक्वेंस डिलीट कर देता हूँ। मैंने नोटिस कीजिए मैंने सोर्स विंडो इधर रखा हुआ है, ठीक है, सिर्फ आपको बताने के लिए। देखिए आप सब क्लिप बनाओगे कैसे, इसको सेलेक्ट करो तो देखिए यहाँ पर एक बार आता है, ये आप लोगों को पता ही होगा, आप मेरे वीडियोस देखते आ रहे हैं तो इसको आप स्क्रॉल कर सकते हो। आप यहाँ पे भी इन आउट पॉइंट्स लगा सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ इन आउट पॉइंट लगाओगे, मैंने आई से इन पॉइंट लगाया और थोड़ा इसको आगे लेके गया और मैंने ओ से आउट पॉइंट लगाया। तो इस क्लिप के ऊपर मैंने इतने पार्ट को सेलेक्ट किया, सेलेक्ट किया, फिर राइट क्लिक किया और मैंने यहाँ पर जाके लिख एक ऑप्शन आता है मेक सब क्लिप, तो मैंने मेक सब क्लिप किया तो एक डायलॉग बॉक्स खुल के आता है। वो बाय डिफ़ॉल्ट जो उसका नाम आएगा वो कुछ ऐसा ही आएगा, जो आपकी मास्टर क्लिप का नाम है डांसिंग मैन, और फिर sub clip zero zero one, sub clip zero zero two जो भी है। और एक ऑप्शन आता है restrict time to sub clip boundaries, इसको बताता हूँ मैं, इसको हम लोग चेक करके ओके कर देते हैं, ठीक है। तो उसने क्या किया, जो मैंने इन आउट पॉइंट यहाँ पे चूज किए थे ना, उतने ही सेगमेंट की एक अलग से उसने क्लिप बना के आपको इधर दे दी है, ठीक है। अभी देखिए इस, इस क्लिप को, इस वाली क्लिप को मैं सोर्स विंडो में ओपन करता हूँ। मैंने डबल क्लिक किया, सोर्स विंडो में ओपन हो गई, तो देखिए इसके इन आउट पॉइंट यहाँ पर लगे हुए हैं जो मैंने लगाए थे, सेम लगे हुए हैं। सेम चीज़ आप इसमें भी कर सकते हो। इसको यहाँ पे मैंने ऐसे यहाँ पे आई किया और यहाँ पे जाके ओ किया और इसको मेक सब क्लिप कर सकते हो, या फिर इसका एक शॉर्टकट है कंट्रोल यू, उसमें भी मैंने यही किया और ओके कर दिया। तो इसकी भी सब क्लिप बन गई। अब देखिए सब क्लिप का जो आइकन होता है ना, आप ध्यान से देखिएगा किस तरीके से आता है। नॉर्मल क्लिप्स का ऐसे आता है और sub-clips का कुछ इस तरीके से आता है, ठीक है। अब मैंने इसकी जो मास्टर क्लिप थी इसको भी इसमें ओपन किया तो देखिए इसके भी मुझे इन आउट पॉइंट यहाँ पे लगे मिल रहे हैं। दोनों क्लिप सोर्स विंडो में एक साथ खुली हुई है इस टाइम, आपको एक ही दिख रही होगी, पर यहाँ पे ध्यान, आप इसके सोर्स विंडो के इस थ्री बार वाले मेनू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये डांसिंग मैन वाली सोर्स क्लिप और ये डांसिंग वुमेन वाली सोर्स क्लिप, ठीक है। ये सब क्लिप बन गई। अब इसका बेनिफिट क्या है कि देखिए आप जब इसको इधर आप टाइमलाइन के ऊपर लेके आएंगे तो आपने आप सिर्फ वही चीज़ लेकर आए जिसकी आपको ज़रूरत है, आपको फालतू इधर लाने की ज़रूरत नहीं है। जब आप यहाँ पे फाइल्स में जाके और प्रोजेक्ट मैनेजर में जाके ये डांस, ये आप कलेक्ट फाइल्स करते हो ना यहाँ पे कलेक्ट फाइल्स, तो आपकी आपको ये फाइल जो बड़ी वाली फाइल थी, ये बड़ी वाली फाइल थी, आपको किसी को प्रोजेक्ट शेयर करना होता है तो आप ये तो शेयर करना नहीं चाहोगे ना, क्योंकि इसमें तो कचरा भी बहुत सारा है। आपने जो माल निकाल रखा आप वही शेयर करना चाहोगे ना किसी के साथ। आप अपने आप प्रोजेक्ट सेव करके रखते भी हो फॉर फ्यूचर रेफरेंस, तो आप यही चाहोगे कि आपके पास सिर्फ वही चीज़ हो जो आपके यूजफुल हो, फालतू क्यों मेमोरी बढ़ाना और प्रीमियर को लोड देना, ठीक है। ओके, मैं इसको मैक्सिमाइज करता हूँ। ये मेरी सब क्लिप थी, आप चाहो तो सब क्लिप की भी सब क्लिप बना सकते हो, इन आउट आई ओ दबा रहा हूँ मैं एक्चुअली और कंट्रोल यू और इसकी भी सब क्लिप बन गई। ओके ये भी सब क्लिप बन गई और इसका भी आइकन देखिए वैसा ही आया होगा। ये ऐसे आप प्रोजेक्ट विंडो से सब क्लिप बना सकते हो, सेम चीज़ आप इधर से भी कर सकते हो। सोर्स विंडो में जाओ और मान लीजिए मैंने ये वाला पार्ट सेलेक्ट किया, राइट क्लिक किया और यहाँ पे किया मेक सब क्लिप, ऐसे भी सब क्लिप बन जाएगी। ओके, फिर आपको लगा कि मेरे को इन आउट पॉइंट यहाँ लेने हैं तो आप इधर से भी सब क्लिप बना सकते हो या फिर कंट्रोल यू कर सकते हो। एक और तरीका है सब क्लिप बनाने का, <laughs> पहले मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, यस, और इसको डिलीट कर देता हूँ, यस, और सीक्वेंस जो है उसको डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, अभी मैंने यहाँ पे इन आउट पॉइंट लगाए, आप कंट्रोल यू कर सकते हो सब क्लिप बनाने के लिए सोर्स विंडो से, आप राइट क्लिक करके मेक सब क्लिप कर सकते हो, या फिर आप देखिए, आप जब सोर्स विंडो से मैंने इन आउट पॉइंट लगा रखे हैं और आप हम जब इस क्लिप को ऐसे उठा के ऐसे ड्रैग करते हैं, तो ऐसे ड्रैग करके जब टाइमलाइन के ऊपर लेकर आते हैं तो टाइमलाइन के ऊपर सिर्फ उतना ही पार्ट आता है जितना आपने इन आउट में इन आउट पॉइंट में दे रखा है, है ना। सेम अगर मैं इसको इधर लेके जाऊंगा तो क्या सब क्लिप बनाएगा क्या ये? नहीं, सब क्लिप नहीं बनाएगा, ये पूरी क्लिप ही कॉपी पेस्ट कर देता है। ठीक है, पर अगर मुझे सब क्लिप बनानी हो तो मैं क्या कर सकता हूँ, आप ना जब इसको उठा के इधर लाते हैं तो क्लिप आती है, और जब आप इसको उठा के इधर ले जाएं, सिर्फ कंट्रोल दबा के रखो, कंट्रोल दबा के रखोगे और इधर लेकर आओगे तो वो सब क्लिप के लिए बोलने लगेगा। तो सब क्लिप बनाना इससे भी बहुत ईजी है, आपको कंट्रोल यू या राइट क्लिक करने की जरूरत नहीं है, आप सिंपल उठा के ऐसे डाला सब क्लिप बन गई, फिर उठा के डाला सब क्लिप बन गई, फिर कंट्रोल उठा के डाला सब क्लिप बन गई, फिर इसको चेंज किया, ये इधर लाया, फिर मैं इधर लेकर आया, कंट्रोल से, कंट्रोल से मैं ड्रैग कर रहा हूँ, कंट्रोल मैंने प्रेस किया हुआ छोड़ा, सिर्फ सब क्लिप का सब क्लिप बन गई। ठीक है, तो ये सब क्लिप का पार्ट है। ठीक है, अब बात आई कि जब मैंने उसको कहा था कि आप ये restrict time to sub clip folders, एक बार मैंने ऐसे सब क्लिप बनाया और एक बार मैंने कंट्रोल से ड्रैग किया इधर, और इस बार मैंने चेक बॉक्स हटा दिया और एक और सब क्लिप बनाया। इस सब क्लिप को इधर लेकर आया और इस सब क्लिप को भी मैं इधर लेकर आया। इन दोनों में डिफरेंस क्या है? इन दोनों में डिफरेंस क्या है? जिसमें आपने रिस्ट्रिक्शन किया था उसमें आप देखिए, ये देखिए इस क्लिप में यहाँ पे जो व्हाइट वाला जो पार्ट आ रहा है ना कोने में ट्रायंगल, ये होता है कि आप इसको यहाँ से एक्सपेंड नहीं कर सकते क्योंकि मैंने बाउंड्रीज इसकी रिस्ट्रिक्ट कर दी थी कि आप चेंज नहीं कर सकते हो इनको, पर जिसमें रिस्ट्रिक्ट रिस्ट्रिक्शन नहीं दिया था उसको आप आगे पीछे सब कर सकते हो। ठीक है, यही डिफरेंस है उसमें। इन फ्यूचर अगर आपको आगे पीछे करना हो तो आप रिस्ट्रिक्शन हटा दो, नहीं करना हो तो आप मत मत हटाओ। ठीक है, ओके, अभी मैं इसको डिलीट करता हूँ। अभी मेरी इस वाली क्लिप पे मैं रिस्ट्रिक्शन लगा दी थी, अभी मुझे इसको नहीं लगानी थी, तो आप क्या एक ऑप्शन और होता है कि आप सब क्लिप को एडिट भी कर सकते हो। मैं एडिट पे जाऊंगा और सॉरी राइट क्लिक करूंगा और यहाँ पे आपको मिलता है एडिट सब क्लिप। जब एडिट सब क्लिप करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है restrict trim to sub clip boundaries को आप हटा दो, तो इस पर से जो बाउंड्रीज थी वो हट जाएंगी। आप देखिए इसमें देखिए सब क्लिप का इसने स्टार्ट ड्यूरेशन भी दे रखा है, ये देखिए, देख रहे हैं आप, यहाँ से भी उसको चेंज कर सकते हो सब क्लिप की ड्यूरेशन को, जो आपने पहले सेट कर दिया था। आप दोबारा सब क्लिप ना बनाओ, यहाँ से भी उसकी ड्यूरेशन को आप चेंज कर सकते हो टाइम कोड के, के यूजफुल से। आप चाहो तो, अ, सब क्लिप को सोर्स क्लिप भी कन-, में कन्वर्ट कर सकते हो, क्योंकि इस सब क्लिप की सोर्स क्लिप क्या थी, ये इस सब क्लिप की सोर्स क्लिप ये थी। कुछ भी हो ये सब क्लिप है, फोल्डर सब फोल्डर, विंडोज में देखा है ना, फोल्डर सब फोल्डर, तो ये इसकी सब क्लिप थी। मैं चाहता हूँ कि ये अपने आप में ही एक सोर्स क्लिप बन जाए, तो इसकी आप सोर्स, सोर्स क्लिप में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो चलो मैं इसको डिलीट करता हूँ, इसको डिलीट करता हूँ, इसको डिलीट कर देता हूँ और इसको भी डिलीट करता हूँ। अब मुझे एक चीज़ दिखानी है आपको, मैंने इसको, अ, ओपन किया और, अ, हम चाहें तो इस पूरी क्लिप को यहाँ पे लाके मैं ट्रिमिंग कर सकता हूँ, पर मैं वो नहीं कर रहा हूँ क्योंकि हमारा वीडियो तो सब क्लिप के ऊपर है भैया। अरे यार हट ना तू, क्लियर इन आउट पॉइंट करो पहले, हाँ ठीक है। और आई ओ, और मैंने इसको उठा के इधर डाला, ओके। और एक मैंने बिन ले लिया, इसका नाम दिया sub-clips, ओके। इस सब क्लिप को इसके अंदर डाल दिया, ठीक है। और फिर मुझे लगा कि यहाँ पर आके आई और ओ ये वाला पार्ट मुझे चाहिए, फिर मैंने कंट्रोल दबा के इसको ड्रैग किया, इसके अंदर डाला और ओके कर दिया। तो इसके अंदर अब दो सब क्लिप होंगी, करेक्ट, सही है, ओके। अभी फिर मुझे लगा कि, अ, अ, यहाँ पे इन, यहाँ पे आउट, इतना पार्ट मुझे चाहिए। हम देखते हैं एक्चुअली, ये तो मैं आपको जल्दी जल्दी करके दिखा रहा हूँ। जब हमको डेलीज मिलते हैं तो हम बाकायदा यहाँ पे बैठ के देखते हैं कि कौन सा पार्ट कचरा है, जहाँ पे बंदा कुछ बोल गया, खांस गया या, अ, रीटेक है कोई, तो वो हम लोग यहाँ से पूरा स-, अ, उसको क्लियर करते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं। फिर मैंने कंट्रोल प्रेस करके इधर डाल दिया सब क्लिप। सब क्लिप के नाम अपने आप जाते जा रहे हैं ना, वो, अ, इंक्रीजिंग ऑर्डर में अपने आप लेता है, ठीक है। फिर एक, अ, इन आउट इधर लिया और इसको भी मैंने इधर डाल दिया, मतलब अब बस इतना हो गया। और मैंने क्या किया, अ, इतना किया, ठीक है। और मैंने इस पे जाके सारी क्लिप्स को सेलेक्ट करके, एक मिनट, यहाँ से सेलेक्ट करके यहाँ से, और मैंने इनको टाइमलाइन के ऊपर डाल दिया। तो मुझे सारी की सारी क्लिप पहले से ही कट होके मिली हैं, ठीक है। और अब इस फोल्डर, अब मैं इस प्रोजेक्ट पे मान लीजिए काम कर रहा हूँ, ये क्लिप मान लीजिए बहुत सारी थी, ये वाली क्लिप्स बहुत सारी थी। इसी प्रोजेक्ट, इसी प्रोजेक्ट के अंदर मैं किसी एक नई सीक्वेंस के ऊपर भी काम कर रहा हूँ, ठीक है। मान लीजिए यही सीक्वेंस है कोई, इस सीक्वेंस के ऊपर भी काम कर रहा हूँ। तो अब जो मास्टर क्लिप थी मेरी, ये मास्टर क्लिप थी, इस सीक्वेंस के ऊपर से, इस, इस सीक्वेंस के अंदर मुझे अगर कोई क्लिप चाहिए होगी, इस मास्टर क्लिप का कोई सेगमेंट चाहिए मुझे इसके अंदर, जो भी चाहिए। तो या तो मैं यहाँ से कॉपी पेस्ट कर सकता हूँ उस सेगमेंट को, या फिर मैं इस सीक्वेंस के अंदर ना जाके, इसी सीक्वेंस में, इस सीक्वेंस में ना जाके सीधा यहाँ से उठा सकता हूँ। इसके बेनिफिट एक्चुअली ये होते हैं सब क्लिप के कि आपको बहुत जगह पर वो चीज़ आपको आ, मतलब दूसरे सीक्वेंस में जाके आपको ढूंढनी नहीं पड़ेगी, यहीं पे आपको सारी की सारी मिल जाएगी अगर आपने सेग्रीगेशन अच्छे से किया होगा, बिन्स अच्छे से बनाए होंगे, ठीक है। दूसरा, आप चाहो तो इस जितने भी ये sub-clips थे इनको आप चाहो तो इंडिविजुअली एक्सपोर्ट भी कर सकते हो। कभी कभी होता है ना कि हमको किसी एक क्लिप को यहाँ पे लेकर आए और मुझे इसका एक छोटा सा पार्ट है एक्सपोर्ट करना है विदाउट एनी करेक्शन, कुछ भी चेंज किए, तो आप इसको इधर लेकर आओगे, एक मिनट, इसको आप इधर लेके आओ, अच्छा इन आउट पॉइंट लग, हाँ इन आउट पॉइंट लगा हुआ है, ठीक है। आप इसको इधर इधर लेके आओगे, मैं इसको कर लेता हूँ, ये रहा, ठीक है। ये मैंने क्या किया, ऑल्ट बैक स्लैश से ना जो आपका, जो भी आपका प्लेहेड जहाँ पर होता है वो जूम्ड उस पर पहुँच जाता है। देखिए, देखा मैंने ऑल्ट और बैक स्लैश, जो बैक स्पेस की होती है डिलीट वाली बैक स्पेस, उसके बाजू में जो होता है वहाँ वो बैक स्लैश होता है, ऑल्ट वो करोगे, जैसे आप मान लीजिए इधर हो, आप इधर हो और इधर यहाँ, और आप बिल्कुल जूम्ड आउट हो और मुझे इस वाले फ्रेम को एकदम जूम इन करके देखना है, या तो आप इसको फिर ऐसे जूम करोगे ऐसे करके, या फिर आप माइनस प्लस से जूम करोगे। एक शॉर्ट इजी तरीका है कि मैं ऑल्ट फॉरवर्ड स्लैश मारता हूँ, खटाक से उसी फ्रेम पे पहुँच जाता हूँ। ऑल्ट फॉरवर्ड स्लैश मारूंगा फिर वापस वहीं पहुँच जाऊँगा। Alt back slash, sorry back slash, alt back slash, ठीक है। तो मैं इधर आया और बता क्या रहा था, भूल गया यार। <laughs> ये शॉर्टकट, हाँ ये था कि हाँ मैंने एक क्लिप यहाँ लेके आई। अब मुझे या तो मुझे इसका बीच का कोई पार्ट चाहिए था, तो मैं क्या करूँगा, ट्रिमिंग करूँगा, यहाँ से क्यू दबाया और मुझे इतना पार्ट चाहिए था, डब्लू दबाया, फिर इस सीक्वेंस को जाके मैं एक्सपोर्ट करूँगा, तब मुझे ये फाइल मिलेगी ना। इससे अच्छा ये है कि आप यहीं इसको सोर्स विंडो में खोलो और आपको जो भी पार्ट चाहिए था कि भाई मुझे यहाँ से इन से आउट तक सिर्फ इतना ही पार्ट चाहिए और कुछ एडिटिंग वगैरह कुछ नहीं करनी है, ठीक है। इसकी सब क्लिप बना के इधर लेकर आओ, ओके। इस जो आपने सब क्लिप बनाई उस पर राइट क्लिक करो, नीचे जाओ इधर, यहाँ पे आपको मिलता है एक्सपोर्ट मीडिया का ऑप्शन, आप सीधा एक्सपोर्ट कर सकते हो। आपको टाइमलाइन बनाने की ज़रूरत नहीं, कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। आप चाहो तो प्रोजेक्ट विंडो या सोर्स विंडो से डायरेक्ट उस पार्ट को, उस सेगमेंट को लेके आप सीधा एक्सपोर्ट मार सकते हो, तो ज़रूरत नहीं है। तो सब क्लिप का एक्चुअली बेनिफिट बहुत ज़्यादा होता है। और दूसरा आप देखिए, अगर मैं कलेक्ट फाइल करूँगा इसकी, आ, फाइल में गया, प्रोजेक्ट मैनेजर के अंदर गया, मैंने कहा कलेक्ट फाइल करो और डांसिंग मैन वाली सीक्वेंस करो और आ गई ये डांसिंग मैन सीक्वेंस करो और कैलकुलेट करके बताओ कितना आ रहा है, six point four eight M B आ रहा है, ठीक है। डिलीट कैंसिल, एक मिनट, डांसिंग मैन में, हाँ डांसिंग मैन वाली फाइल के अंदर मास्टर फाइल नहीं है, ठीक है, ये मास्टर फाइल नहीं है, सिर्फ इसकी sub-clips हैं। मुझे वही देखना था, प्रोजेक्ट मैनेजर और कलेक्ट फाइल्स और कौन सी डांसिंग मैन वाली, delete unused clips, okay, calculate, okay, ब्राउज कहाँ डालता हूँ भाई, मेरे ई ड्राइव में life in layers playlist sub clips, और यहाँ पे मैंने एक फोल्डर बनाया कलेक्टेड, ठीक है। और मैंने इस फोल्डर को सेलेक्ट किया और किया ओके, सेव किया प्रोजेक्ट को। अब वहाँ पे फाइल्स कलेक्ट हुई होंगी क्या, देखते हैं क्या कलेक्ट फाइल्स हुई हैं वहाँ पे। ई sub-clips कलेक्टेड। अब देखिए इसके अंदर जो जो मेन जो मास्टर फाइल थी वो नहीं आई है, सारी sub-clips आई है, क्योंकि एक्चुअली आपके उस प्रोजेक्ट में वही चीज़ यूज हुई है। तो मैं बड़ी मास्टर फाइल को क्यों रखूं अपने पास इतनी बड़ी फाइल को। और देखिए जो भी आपने प्रीव्यूज जनरेट करे होते हैं कलेक्ट फाइल्स में वो भी मिलते हैं, ऑडियो प्रीव्यूज भी मिलते हैं, और जो आपका प्रोजेक्ट होता है ऑब्वियसली वो तो मिलता है, मीडिया कैशे तक मिल जाता है उसका। तो <laughs> ये था कलेक्ट फाइल्स और, और sub-clips का यूज़। sub-clips को आप एडिट कर सकते हो, और sub-clips एक्चुअली बेनिफिट बहुत होता है। वही जैसे मैंने आपको बताया कि आप ट्रिमिंग करो या फिर पहले से ही उसको, जैसे अभी मैं यूट्यूब वीडियोस बनाता हूँ, आप पूरी की पूरी फाइल तो सेव करके नहीं रखोगे ना अपने पास, तो आप क्या करते हो मास्टर क्लिप को तो ये रखते ही नहीं हो, जो भी उसका जो अच्छा वाला पार्ट है, यूजेबल कंटेंट है, सिर्फ उसको रखते हो। और दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, sub-clips कोई एक्सटर्नल मीडिया और प्रीमियर कोई और मीडिया फाइल जनरेट नहीं करता है। वो क्या करता है, आपकी जो मास्टर फाइल है उसको ही यूज रखेगा, बस उसके इंस्टेंस क्रिएट करता है अपने पास। ऐसा नहीं है कि सब क्लिप होती है तो आपकी नई क्लिप्स बनाता है वो और आपका मेमोरी, कंप्यूटर की मेमोरी बढ़ाएगा, नहीं, सिर्फ उसी फाइल के कुछ इंस्टेंसेस है जो आपको प्रोजेक्ट में शो करता रहता है। वही होता है सब क्लिप। ऐसा नहीं है कि समझ रहे हो ना कि मास्टर फाइल में से इतना पार्ट कॉपी किया एक सब क्लिप बनाई, फिर इतना पार्ट कॉपी किया फिर एक सब क्लिप बनाई, नहीं, तो आपकी ये भी रह जाएगी, ये भी बनेगी तीन, तो एक्स्ट्रा आपका मेमोरी बढ़ गई, ऐसा नहीं होता है। वो इसी फाइल के सिर्फ इंस्टेंसेस यूज करता है आपके प्रोजेक्ट के अंदर, तो नई फाइल नहीं क्रिएट करता। पर कलेक्ट फाइल्स के अंदर नई फाइल क्रिएट होती है, क्योंकि आपने कहा है कि भाई मुझे बना के दो, कलेक्ट करके दो, समझ में आया? तो ये था sub-clips यूज़ करना। पता होगा तो यूज़ करोगे करोगे, वरना भैया नॉर्मली तो इंसान यही करता है, उठा के मास्टर क्लिप को डालता है, कट पीट कट पीट काटना काटना पीटना चालू कर देता है। पर कलेक्ट फाइल्स ये सॉरी sub-clips बहुत यूज़फुल होती हैं। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया हो। बहुत दिनों बाद वीडियो बनाया तो पता नहीं मैं समझा भी पाया नहीं समझा पाया, और एक तो हैबिट चली गई है, मैं कैमरा फेस नहीं पता नहीं कौन सा वाला। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay bye.